विदिशा से लेकर विदेश तक जिसके डांस के चर्चे हैं आज हम जानेंगे उन्ही के जिंदगी का सफर जिसने उन्हें एक आहम आदमी से सेलेब्रेटी बना दिया जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ डब्बू अंकल या मैं ये कहूँ प्रोफेसर संजीव श्रिवास्तफ की सो क्या हाल चाल सबको सलाम और वेल्कम तो दिस यूटूब चैनल जिसका नाम है वीडियो देखने से पहले सबस्क्राइब कर दीजे इस चैनल को और दबा दीजे इस घंटे को ताकि आपको अपडेट्स मिल पाएं सबसे पहले संजीव जी का जन्म 12 जू 1971 को हुआ बच्पन में वो अपनी मा को कलोनी में रहरे लड़कियों को फ्री में डांस सिखाये देखा करते थे और बहुत अस्ते थे उनकी मम्मी क्लासिकल डांसर है और ये डांस के गुन कब डबू अंकल में पास हो गए किसी को पता ही नी चला अपनी 10 साल की उमर से ही उन्होंने डांस करना शुरू कर दिया और फिर वो वक्त आया जब उन्होंने नगर पालिका टाउन हॉल में एक बेक डांस कॉपर्टनीशन में फर्स प्राइस जीता इस जीत से खुश होकर कॉलोनी के लोगों ने उन्हें कंदे पर उठा कर घर तक छोड़ा और वहीं से वो डबू डांसर के नाम से विदिशा में फेमास हो गए वो अकसर थेटर में जाकर फिल्में देखते और फिर घर आकर गोविंदा और मिथुन के डांस टैप को अकेले में प्रैक्टिस करते थे इसी बीच उनकी स्कूलिंग से खतम हुई और वो इंजिनिरिंग की पढ़ाई करने के लिए प्रेदेशनी कॉलर्स ओफ इंजिनिरिंग नागपुर चले गए वहाँ डांसर उनका नाता और मजबूत हो गया कॉलेज का फेस्ट हो या कोई भी पार्टी हो उनके डांस के बिना हमेशा अधूरी रहती थी फिर धीरे धीरे उन्होंने और्केस्टरस में भी काम किया जैसे मेलोडी मेकर्स और काफी ड्रमाटिक्स क्लब भी जॉइन करें जहां भी गए अपने लिए प्यार पाया आठ में 2006 को उनके शादी अंजली श्रिवास्तर से हुई और उसके बाद उनके दो बच्चे भी हुए पर पिछली साल 2017 जून 20 को उनके छोटे भाई की ट्रेन हथसे में मौत हुए इससे उनकी मा को काफी सद्मा पहुँचा वो 11 महिने तक अपने घर से बाहर नहीं निकली फिर एक दिन 12 अप्रिल को डब्बू अंकल का वीडियो उनके साले सहब की शादी की लेडी संगीत से इस कदर वाईरिल हुआ कि उन्हें विदिशा के नगर पालिगा का ब्रैंड अमबैस्टर गोशित कर दिया गया तब उनकी माँ घर से निकल कर आई अपने बेटर को समानत होते हुए देखने के लिए और इसी डांस की वज़ा से उन्होंने अपने माबाब को जीने की वज़ा फिर से दे थी और आज डब्बू अंकल, शिवरा सिंग चोहान, दिगविजे सिंग, शुनील शेटी, सल्मान खान, रजा मुराद, माधुरी दिख्षित और फाइनली अपने आइडल गोविंदा जी से मिल पाए जो काम्याबी उन्हें 20 साल पहले मिलने चाहिए थी वो देर आई, पर दुरुस्त आई एक प्रोग्राम के दोरान स्टेज से गिर जाने की वज़ा से उनका लेफ्ट पर उतनी ठीक से काम नहीं करता तब भी उन्होंने डांस करना कभी नहीं छोड़ा और सब को एंडिटेन करते आए तो अगर कोई भी आपसे ये बोले कि डब्बू अंगल तो यहीं फेमस हो गए तो उन्हें ये वीडियो जरूर दिखा देना और हाँ डब्बू अंगल के अरुजिने सोचिल मीडिया हैंडिल्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो शायद आज आज आपको कुछ नया जानने को मिलाओ तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ WhatsApp और Facebook पर जरूर शेयर करें ताकि ये वीडियो दब्बू अंकल और उनके फैन्स तक पहुंच पाए और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आप अगर किसी के बारे में ढूंड रहे हैं या जानना चाहते हैं तो इस चैनल पर आपको जरूर मिलेगा तो फिर मिलता हूँ मैं आप से इसी जगे पे तब तक के लिए मैं आप ले ढूंदा कुछ इंट्रस्टिंग कुछ धमागेदार और कुछ इंफॉर्मेटर